कहानी सुरू होती है एक कार रेश से और हमेशा की तरह गानियस नाम का रेशर लीड कर रहा होता है और उस रेश को थियो नाम का एक सनेल टीवी पे देख रहा होता है उसका भी हमेशा से सपना था कि वो भी एक दिन एक रेशर बनेगा वो गानियस को ही अपना आइडल मानता उसे जब भी मौका मिलता वो उसका इंटर्व्यू सुनता था गानिय सपने इंटर्व्यू में कहता है कि कोई भी सपना बड़ा नहीं होता और सपना देखने वाला कभी छोटा नहीं होता ये लाइन थियो को हमीशा मोटीवेट करती थी थियो का बड़ा भाई चेट उसके रेशर बनने के सपने को लेकर हमीशा चिंतित रहता था वो उसे समझाने की बहुत कोशिस करता था कि वो एक सनेल है और वो कभी भी एक रेशर नहीं बन सकता पर उसकी कोई भी बातों का उस पे कोई असर नहीं होता था वहीं के एक गार्डेन में थियो बहुत से सनेल के साथ रहता था उन सब का बस एक ही काम था वहां के पौदों से पके हुए टमाटर कोई कट्ठा करो और फिर आराम से खाते रहो पर वहां भी थियो उन टमाटर को लुड़का कर उन से रेश करने की कोसिस करता था जिसे देख कर वहां के सारे सनेल उसका बहुत मजाक उड़ाते थे चेट उससे कहता है कि वो कब अपने सर से इस रेश का भूत उतारेगा वो ये क्यों नहीं समझता कि वो एक सनेल है और कुदरत ने उन्हें ऐसा नहीं बनाया कि वो एक रेश सर बन सके उसे ये बात मान लेनी चाहिए कि वो एक बहुती सुस्त और बेजान जीव है इस बात को वो जितनी जल्दी एकसेप्ट कर लेगा उसके लिए उतना ही अच्छा होगा तब ही वहाँ के घर से एक बच्चा अपनी बाइक लेकर बाहर निकलता है उसे अपने पास जो भी कीड़ा दिखाई देता था वो उसे अपने बाइक से कुचल देता था सारे सनेल उसे देखकर अपने सेल में छुप जाते हैं रात में फिरसे थियो गानियस का इंटर्विव देख रहा होता है जिसमें वो कह रहा था कि हर रेसर के जीवन में एक वक्त ऐसा आता है जब उसे कुछ सेकेंड्स में डिसीजन लेना होता है कि पीछे हटे या आगे बढ़े एक चांस लेकर सब कुछ दाव पे लगा दे या सेफ खेलते हुए हार को गले लगा ले अगले दिन वो सब सनेल फिरसे अपने गार्डन में टमाटर खा रहे होते हैं तभी एक बड़ा सा पका हुआ टमाटर गिरता है पर वो लुड़कता हुआ उनके गार्डन से बाहर गिर जाता है सारे सनेल उसे खाने के लिए उसकी तरफ जाने का सोचते हैं तभी चेट सब को रोप कर कहता है कि आज घास कटने का दिन है और तभी एक आदमी अपने घास काटने की मसीन लेकर वहाँ आता है सारे सनेल वापस चले जाते है तभी त्यो चेट से कहता है कि तुमने इतनी जल्दी हार मान ली वो उस टमाटर की तरफ देखता है और उसे गानी इसकी बात याद आती है कि एक चांस लेकर सब कुछ दाव पे लगा दो या फिर हार को गले लगा लो और वो उस टमाटर के तरफ बढ़ने लगता है चेट उसे वापस आने को कह रहा होता है पर त्यो को अब वो एक रेस जैसा लग रहा था उसे घास काटने वाले से पहले टमाटर तक पहुँचना था वो अपनी पूरी स्पीड के साथ उसकी तरफ बढ़ रहा होता है पर उसकी स्पीड इतनी कम थी कि बहुत जल्द वो घास काटने वाली मसीन उस तक पहुँचने ही वाली थी और वो उसमें कटकर मरने ही वाला होता है तभी चेट पाइप के पानी की फोर्सिंग से उसे मसीन से कटने से बचा लिता है चेट उसके पास आता है और कहता है कि तुम्हें मरने का सौक है क्या तुम्हारा दिमाग का है थीओ उदास होकर वाँ से चला जाता है और वो रोड की किनारे आ जाता है तभी एक बड़ा सा ट्रक उसके पास से गुजरता है और वो उड़ता हुआ वहां से दूर एक कार के बोनिट पे गिरता है जो एक रेसिंग कार थी और रेस स्टार्ट हो चुकी थी और थियो उस गाड़ी के बोनिट पे ही होता है पहली बार उसने इतनी तेज रफतार कानुभो किया था उसे बहुत मज़ा आ रहा होता है तभी एक जटके से वो कार के इंजिन के अंदर चला जाता है उस कार का ड्राइवर अपनी स्पीड बढ़ाने के लिए नैटरस अकसाइड का यूज करता है और वो थ्यो के अंदर भी चला जाता है उसके सेल में बदलाव होने लगते हैं और तभी वो कार से बाहर निकल कर रोट पे गिर जाता है सुबह उसकी आँख खुलती है और वो वहाँ पे अपने आपको अकेला पाता है वो वापस से अपने गार्डेन में आ जाता है तभी वो अपने अंदर कुछ बदलाव महसूस करता है उसके दोनों आख किसी कार के हेड लाइट जैसे चमक रहे होते हैं और उसके सेल के पीछे भी लाइट जलने लगी थी वो इन सब को देखकर बहुत हैरान था बच्चा उससे डर कर घर के अंदर भाग जाता है थीयो अपने स्पीड देखकर बहुत खुशता वो उस बाइक को ले जाकर उस गार्डेन में ठकरा देता है जहां बहुत से सनेल अपनी मीटिंग कर रहे होते हैं उन सारे सनेल का लीडर कार्ल थीयो और उसके भाई चेट पर बहुत गुस्सा करता है और उन दोनों को अपने समाज से बहार निकाल देता है चेट इसके लिए थीयो पर बहुत गुस्सा करता है वो कहता है कि वो कब तक उसकी गलतियों के लिए सबसे माफी मांगता रहेगा थियो अपने अंदर होने वाले बदलाव को उसे बताने की कोसिस करता है तभी एक क्रो आकर चेट को अपने पंजो में उठा कर वहां से लेकर चला जाता है थियो अपने पूरी अस्पीड से उसका पीछा करता है वो क्रो चेट को खाने ही वाला होता है कि तभी थियो आकर उसे बचा लेता है चट थियो को अपने पास देखकर बोलता है कि ये उसने कैसे किया तभी टीटू नाम का एक लड़का उन दोनों को पकड़कर अपने साथ लेकर चला जाता है वो उन्हें लेकर एक जगा पहुंचता है जहां बहुत से लोग पैसा लगाकर सनेल की रेस करवाते थे वहां और भी बहुत सारे सनेल्स थे उन सब को एक छोटे से रेस ट्रैक पे खड़ा कर दिया जाता है और रेस शुरू हो जाती है थियो चुपचाप खड़ा होता है वहाँ के बाकी लोग टीटू पे हस रहे होते हैं कि उसका स्नेल तो चल भी नहीं पा रहा है तभी थियो अपनी फुल स्पीड में आगे बढ़ता है उसके स्पीड से सब कुछ बिखर जाता है वो वहाँ के आसपास का पूरा एक चक्कर लगा कर वापस आता है सब उसे देखकर हैरान थे चेट उसे साइड में ले जाता है और उसे कहता है कि ये तुम्हारे साथ क्या हो रहा है लगता है तुम्हें कोई खतरनाक विमारी हो गई है पर थियो उसे कहता है कि उसे डरने की कोई ज़रुरत नहीं है वो बिल्कुल सही है टीटू थियो को अपने हाथ में उठा लेता है और उससे कहता है कि उसे नहीं पता कि वो कहां से आया है पर वो बहुत कमाल का है तब ही टीटू का भाई उसे आवाज देता है और कहता है कि दुकान में आकर वो कुछ काम भी कर ले उनका काम टैकोस बेचना है ना कि सनेल्स की रेस करवाना टीटू अपने भाई से कहता है कि अभी तेक उसने इस सनेल्स की रेस नहीं देखी है यह बहुत जादा तेज है और अगर वो इसकी रेस करवाते हैं तो वहाँ लोगों की लाइन लग जाएगी और उनके सारे टैकोज भी बिग जाएंगे उसका भाई उसे सपने देखना बंद करके काम करने को कहता है टीटू थियो के लिए एक बेड बनाता है और उसे गुड नाइट बोल कर चला जाता है कुछ दिर बाद उसके पास वहां के बाकिश सिनेल साते है उन सब का हेड विपलैस नाम का एक सिनेल होता है वो सब थियो से पूछते हैं कि वो इतना तेज कैसे हुआ वो से अपने गैंग में सामिल होने को कहता है पर थियो से कहता है कि वो लोग बहुत सलो हैं इसलिए वो उनके गैंग में सामिल नहीं हो सकता विपलैस उसे उनके साथ एक race करने को कहता है थियो इसके लिए मान जाता है विपलैस उसे कहता है कि जो सबसे पहले उस चमकते हुए start तक पहुँचेगा वही इस race का winner होगा race start हो जाती है वो सारे सनेल दिमाग लगाकर वहाँ लगे तार से स्लाइड होकर जाने लगते हैं, थियो अपनी पूरी एस्पीड से उनके पीछे जाता है, और बहुत जल्द उनसे आगे भी निकल जाता है, पर वो वहाँ के तार के अंत में घूमता ही रह जाता है, और बाकी के सनेल उससे पहले अस्टार तक पहुंच विपलैस उससे कहता है कि सिर्फ तेज होने से कुछ नहीं होता, दिमाग भी होना चाहिए, अगले दिन चेट थियो से कहता है कि तुम कब तक इस टीटू नाम की लड़के के साथ रहने वाले हो, ये तुम्हारा इस्तिमाल अपना धंदा बढ़ाने के लिए कर रहा है, ना चाहता है, टिटू को उसकी बात समझ में आ जाती है, वो जाकर अपने भाई को इस आइडिया के बारे में बताता है, पर उसके भाई को स्नेल को रेस में सामिल करने का आइडिया बहुत बुरा लगता है, वो कहता है कि रेस में कुछ नियम होते हैं, वो कभी एक स्नेल क प्रेश में सामिल नहीं होने देंगे टीटू कहता है कि उसने रेश के सारे नियम को पढ़ा है और उसमें ये कहीं भी नहीं लिखा है कि एक स्नेल उसमें भाग नहीं ले सकता उसे सिर्फ रेजिस्ट्रेशन कराने के 2000 डॉलर चाहिए ये सुनके उसका भाई उससे कहता है कि उसने इतनी मैनत से ये पैसे जमा किये हैं और वो इसे ऐसे ही बरवाद होने नहीं दे सकता है टीटू से समझाने की कोसिस करता है कि लाखों लोग उस रेश को देखेंगे और उसके वज़े से उनका दुकान भी फेमस हो जाएगा पर उसका भाई उसकी बात नहीं मानता है टीटू वहां के आसपास के दुकान बालों को पैसे देने के लिए मनाने की कोसिस करता है वो उन्हें एक प्रिजेंटेशन बना कर बताता है कि कैसे उस सनेल के रेश में हिस्सा लेने से उनकी दुकान पे बहुत से लोग आने लगेंगे और उनका ये अस्टारलाइट प्लाजा एक सूपर मार्केट बन जाएगा पर उन सबको टीटू का आइडिया पसंद नहीं आता है चेट भी थियो से कहता है कि चलो अच्छा ही हुआ वो रेश में हिस्सा ने ले पाएगा नहीं तो ऐसा ही बेकार में किसी कार के नीचे आकर मारा जाता तब ही वहाँ विपलैस अपनी गैंग के साथ आता है और उसे कहता है कि वो किसी भी हालत में थियो को उस रेस में सामिल जरूर करवाएंगे और वो सारे सिनल वहाँ से जाकर एक बस का टायर पंचर कर देते हैं और उनके पलाजा के पास लेकर आते हैं वहाँ थियो उस बस के पैसेंजर को अपनी स्पीड दिखाने लगता है जो उन सब को बहुत पसंद आती है वो सब बस के ठीक होने तक उस सनल की रेस दिखते हैं और उसकी वज़ा से वहाँ के दुकानों में भी अच्छे बिकरी होती है टीटू का भाई उससे बहुत खुश था पर वो अभी रेस के लिए पैसे देने से मना ही करता है पर वहाँ के बाकी दुकान के लोग उसे पैसे दे देते हैं और कहते हैं कि उन्हें उस पर पूरा भरोसा है टीटू उन सबको लेकर रेस में हिस्सा लेने के लिए निकल जाता है वो अपने भाई का रखा हुआ पैसा बे ले लेता है और उसे सौरी कह देता है टीटू रास्ते में थियो का रेसिंग नाम रखने के बारे में सोच रहा होता है तभी वो सारे स्नेल उसे टर्बो नाम का आइडिया देते हैं और वो सब थियो का नाम टर्बो रग देते हैं सब थियो को रेस के लिए तैयार करने लगते हैं अगली सुबा वो साव जगा पे पहुँच जाते हैं जां इंडी 500 चैंपियन सिफ होने वाली थी थियो वाँ रेस ट्रेक पे तेज तरार दोड़ती गाड़ियों को देखकर बहुत जाला एक्साइटेड हो जाता है टिटू वहाँ के रेजिस्ट्रेशन ओफिस जाता है और कहता है कि उसके पास एक ड्राइवर है जो रेस में हिस्सा लेना चाता है वहाँ का इंचाज उससे कहता है कि पहले उसे रेसिंग टेश्ट पास करनी होगी तभी वो रेस में हिस्सा ले सकते हैं टिटू से कुछ घूस देकर काम कराने की कोसिस करता है पर वहाँ के आदमें उसे उठाकर आपिस से बाहर कर देते हैं बाहर गानियस से सारे रिपोर्टर्स सवाल कर रहे होते हैं तभी थियो टीटू को घसीटता हुआ गानियस के पास ले जाता है और वो उसे कुछ आइडिया देता है टीटू उन सब के सामने थियो के बारे में बताने लगता है कि यही है इस रेस का अगला विनर सब एक स्नेल को देखकर हशने लगते हैं टीटू थियो को ट्रैक पे उतार देता है थियो अपने पूरिया स्पीड के साथ रेसिंग टेस्ट देने लगता है वहां के सारे लोग उसकी स्पीड को देखकर हैरान थे उस रेस में थियो की स्पीट 226 किलोमेटर परावर थी जो की रेस में हिस्सा लेने के लिए काफी थी थियो की रेसिंग वाली वीडियो इंटरनेट पे वाइरल हो जाती है सब लोग उसके बारे में ही बात कर रहे होते हैं ये खबर इंडिकार के सियो तक भी पहुँचती है वो एक प्रेस कॉनफरेंस करता है और सब को बताता है कि वो एक स्नेल को रेस में हिस्सा लेने नहीं दे सकता पर वहाँ के सारे लोग इसके खिलाब प्रोटेस्ट करने लगते हैं तभी गानियस भी कहता है कि कोई भी रेसर छोटा या बड़ा नहीं होता इसलिए उस स्नेल को भी रेस करने का पूरा हक है इंडिकार के सियो को भी उनकी बाते माननी पड़ती है सब लोग बहुत खुस हो जाते हैं पर चेट अभी भी उदास था रात में थियो उससे बात करता है कि वो उसके रेस में हिस्सा लेने से खुस क्यों नहीं है चेट उससे कहता है कि उसे उसकी परवा है वहां रेस में बहुत सारी गाडियां होगी वो उनका मुकाबला नहीं कर पाएगा पर थियो उसे कहता है कि उसे अपने आप पे भरोसा है और कास वो भी उस पे थोड़ा भरोसा करता ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है और वो गानियस के गाराज में पहुचता है वहाँ उसकी कार को देखकर उसे उससे प्यार हो जाता है वो उसके जीते हुए champion cup को देखने लगता है तभी वहाँ गानियस आता है और उसे कहता है कि कहीं उसकी नजर उसके cup पे तो नहीं है वो थियो को अपने हाथ में उठा कर कहता है कि कितना छोटा है वो इसलिए सब लोग उसे race करते हुए देखना चाहते है बहुत सारे लोग इस race को देखने के लिए आएंगे पर हमेशा की तरह जीतना तो उसे ही है वो थियो से कहता है कि अभी भी मौका है race से वो बहार निकल जाए और वो उसे अपने गराज से बहार कर देता है अगले दिन race सुरू होने वाली थी टिटू थियो को गुड़ लग बोल कर उसके track पे रख देता है और race सुरू हो जाती है और पहला warm up round सुरू हो जाता है थियो देखता है बहुत से लोग उसे देख रहे हैं वो अपने पूरी speed से आगे बढ़ने लगता है पर वहाँ इतनी सारी गाड़ियों के आसपास होने से वो बहुत घबरा रहा था वो कई बार तो कार के नीचे आते आते बचता है देखते ही देखते तीसमा लैब सुरू हो जाता है थियो अपनी टीम के पास refreshment के लिए आता है विपलैस और उसकी सारी टीम उसका अच्छे से maintenance करते है विपलैस उससे कहता है कि वो एक कार नहीं है बलकि एक snail है इसलिए वो एक snail की तरह race करे ना कि एक कार की तरह वो फिर से race में सामिल हो जाता है और इस बार वो confident लग रहा था वो अपने आगे की कार्स के नीचे से निकल कर उनसे आगे निकल रहा था ये देखकर सारे लोग उसका होसला बढ़ाने लगते हैं चेट भी उसे देखकर अब खुस हो रहा था बहुत जल्तियों की टकर गानी इसके कार से होने लगती है दोनों एक दूसरे से आगे निकलने की कोसिस कर रहे होते हैं पर तब ये आगे निकलने के चकर में ट्रैक पे पढ़े टैर के कुछ टुकडों से टकरा कर थियों वहां की रेलिंग से जाकर टकरा जाता है उसे बहुत चोट आती है उसका सेल भी डैमेज हो जाता है टीटू और उसके लोग उसे रेस से बाहर कर देने को कहते हैं क्योंकि अगर एक और चोट लगी तो ये बरदास नहीं कर पाएगा और इसकी जान भी जा सकती है पर थियों को अब वो सारी गानिया एक टमाटर जैसी लगनी लगती है और वो अपनी पूरिय स्पीड के साथ रेस में आ जाता है और बहुत जल्द वो गानियस के कार के पास पहुंच जाता है बीच-बीच में उसका पावर खत्म हो जा रहा था पर वो हार नहीं मानता है और वो बहुत जल्द गानियस के कार से भी आगे निकल जाता है फाइनल लैप अब सुरू हो चुकी थी और थियो सबसे आगे चल रहा होता है गानियस उससे किसी भी हालत में आगे निकलने की कोसिस करता है और इसी चक्कर में वो भी उन टैर के टुकडो की तरफ चला जाता है और उसकी कार आट अफ कंट्रोल हो जाती है पर वो अपने हाथ से थियो का सेल के उपर का हिस्सा निकाल देता है सारी कार्स वहाँ गानियस के एक्सिडेंट से ट्रैक पही रुक जाती है थियो भी गायलोकर वहीं गिरा था उसका सेल टूट चुका था वो अब आगे नहीं बढ़ पा रहा था पर वो अपने मंजिल के इतने करीब आकर हार नहीं मानना चाता था वो अपनी धीमिया स्पीड से ही आगे बढ़ने लगता है उसके हार ना मानने वाले होशले को देखकर वहां के सारे लोग उसका होशला बढ़ाने लगते है गानियस भी अपनी टूटी कार को हाथ से ही खीच कर फिनीसिंग लाइन तक लाने की कोसिस करने लगता है वो किसी भी हालत में थियो को रोकने की कोसिस करता है पर थियो सेल के अंदर घुसकर लुड़कता है और फिनीसिंग लाइन को पार कर जाता है वो ये रेस जीट चुका था सारे लोग बहुत खुस हो जाते हैं थियो को चैंपियन कब दे दी जाती है टीटू और वहां के बाकिसा भी दुकान की किस्मत अब बदल चुकी थी क्योंकि उनका वो प्लाजा अब फेमस हो चुका था थियो का टूटा हुआ सेल भी अब रिकवर हो चुका था और उसका पावर भी वापस आ चुका था और इसी के साथ यह मूवी यही खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्लीज डू लाइक और सेर दे वीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो मैं चैनल और प्रेस देट बेल आइकन